तो samsung का जो अपकमिंग OneUI5 5.1 है, जो एस ट्वेंटी थ्री सीरीज के साथ आने वाला है, तो उसके सभी फीचर्स सामने आ गए हैं दोस्तों। जो कंप्लीट चेंज लॉग है वो यहाँ पर आ चुका है और यहाँ पर सभी फीचर्स सामने आ गए हैं दोस्तों। तो आज के इस वीडियो के अंदर डिटेल में सभी फीचर्स के बारे में बताऊंगा और लगभग 30 से ज़्यादा फीचर हैं, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 125 लाइक, 125 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि जो 89% मेरे व्यूअर्स हैं वो मेरी वीडियोस तो लगातार देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला फीचर है कैमरा में, यहाँ पर आप देख सकते हैं changing the hue for a selfie just got easier. तो यहाँ पर easily change the hue of your selfie with the effect button on the side of the screen. तो आप इजीली यहाँ पर जो ह्यू है उसे चेंज कर सकते हैं सेल्फी में, जो यहाँ पर कलर है उसे चेंज कर सकते हैं। इसके बाद है quick access to expert raw. तो यहाँ पर जो एक्सपर्ट रॉ का ऑप्शन है यहाँ पर, जिससे आप हाई क्वालिटी इमेज यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर उसे और भी ज़्यादा इजी कर दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं। साथ में यहाँ पर कुछ फीचर्स भी ऐड किए गए हैं एक्सपर्ट रॉ ऐप में। इसके बाद है गैलरी में काफ़ी सारे फीचर्स ऐड किए गए हैं। Common family album which is shared family album, sharing photos with your family is easier than ever. Gallery recommends a photo to add to your shared family album by recognizing your family members faces. तो यहाँ पर अगर आप कोई अपने फैमिली का फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है वो गैलरी रिकमेंड करेगा फ़ोटोज़ को कि यहाँ पर शेयर्ड फैमिली एल्बम में आप उसे ऐड कीजिए, यहाँ पर आपके फैमिली मेम्बर का फेस रिकॉग्नाइज करके। इसके अलावा यहाँ पर फाइव जी बी स्टोरेज देखने को मिलेगा पर फैमिली मेम्बर और आप छः पीपल्स को ऐड कर सकते हैं। इसके बाद है improved handling. Processing automatically removes shadow and reflection to make your photos look great. You can also recreate GIFs for better resolution and clarity. तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आपके फ़ोटोज़ में जो यहाँ पर रिफ्लेक्शन है वो शेडो है वो यहाँ पर रिमूव हो जाएगा। इसके अलावा आप रिक्रिएट कर सकते हैं जीआईएफ को यहाँ पर।
इसके अलावा convenient information display, if you swipe up when viewing a picture और video in your gallery, you can see at a glance when and where the picture was taken, on which device, where it's store and more. तो यहाँ पर आप स्वाइप कीजिएगा तो यहाँ पर आप तो ग्लैंस में आप वॉलपेपर सेट कर सकते हैं, अपना यहाँ पर फ़ोटोज़ ऐड कर सकते हैं। तो आप स्वाइप कीजिएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किन किन डिवाइसेस में वो पिक्चर जो है वो स्टोर किया गया है। और फीचर्स है, search has become more powerful. यहाँ पर आप कोई गैलरी में कोई फ़ोटो सर्च करते हैं यहाँ पर, तो अगर किसी पर्सन का फ़ोटो है तो आप उसके फेस पर अगर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर जितने भी यहाँ पर फ़ोटोज़ हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको कोई टैग, यहाँ पर कोई नाम यहाँ पर इंटर नहीं करना है। तो ये फीचर है। इसके बाद है A R zone and A R emoji, use three emoji in A R emoji camera. तो यहाँ पर ए आर इमोजी में तीन नए यहाँ पर इमोजी ऐड किए गए हैं। Layout and editing improvements in A R doodles. तो यहाँ पर ए आर डूडल्स में जो लेआउट है और साथ में जो आप एडिट करते हैं ए आर डूडल में, उसको यहाँ पर इम्प्रूव किया गया है और कुछ नए फीचर्स ऐड किए गए हैं। विजिट्स में यहाँ पर देख सकते हैं new battery widget. With the new battery widget, you can check the battery level of Galaxy device right from the home screen. You can see how much battery your smartphone, Galaxy Buds, Galaxy Watch and other supported devices. तो आप एक साथ जो है वो कई सारे डिवाइसेस जैसे गैलेक्सी वॉच हो गया, गैलेक्सी बड्स हो गया, स्मार्टफोन हो गया, उसका बैटरी परसेंटेज देख सकते हैं एक नए विजिट में। यहाँ पर एक वेदर विजिट भी ऐड किया गया है जिसमें आप वेदर के कंडीशन को देख सकते हैं। यहाँ पर जो है वो रेनिंग हो रही है, क्लाउडी है वेदर, सनी है। तो यहाँ पर आपको एक नया विजिट दे दिया गया है वेदर में। इसके बाद है modes and scenarios, different wallpapers depending on the mode. तो यहाँ पर आपको अलग-अलग मोड्स के लिए अलग-अलग वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद है more condition and action for scenarios. तो यहाँ पर आप अलग-अलग कंडीशंस और एक्शंस यूज कर सकते हैं अलग-अलग सिनारियोस में। इसके अलावा यहाँ पर और भी फीचर्स, इसके अलावा कनेक्टिविटी को इम्प्रूव किया गया है और नए फीचर्स ऐड किए गए हैं। सबसे पहला फीचर है यहाँ पर samsung नोट्स में, जो कि है कोलेब्रेशन इन samsung नोट्स। तो अगर आप कोई नोट क्रिएट करते हैं samsung नोट्स में, तो अब जो है वो मल्टीपल पीपल्स जो हैं उस नोट्स को एडिट कर सकते हैं सेम टाइम में। तो ये हमारा एक नया फीचर है। इसके बाद है take notes for a study group और draw a picture with friend, the possibilities are endless. तो यहाँ पर आप पिक्चर ड्रा कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। इसके बाद है यहाँ पर कि आप नोट्स ले सकते हैं स्टडी ग्रुप में। इसके बाद है यहाँ पर अगला feature inviting to shared apps more easy. तो यहाँ पर ये एक नया फीचर है। इसके बाद है advanced multiple controls between Galaxy Book and smartphone. तो अगर आपके पास गैलेक्सी बुक है, आप उसके माउस, ट्रैक पैड और कीबोर्ड से यहाँ पर अपने गैलेक्सी टैबलेट, यहाँ पर स्मार्टफोन को कंट्रोल कर सकते हैं। आप साथ में कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं इमेज को। इसके बाद है media output for WiFi speaker. इसके बाद है continue surfing on the PC. तो यहाँ पर है if the surf the internet on your smartphone with Samsung internet and then continue browsing on your PC, you can find the website you opened on your smartphone and continue browsing them in the PC. तो यहाँ पर अगर आप अपने स्मार्टफोन में ब्राउजिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि सेम टैब जो है वो पीसी में भी ओपन हो, तो अब आप जो है वो ऐसा कर सकते हैं। इसके बाद है samsung डेस्क में यहाँ पर मल्टीटास्किंग को इम्प्रूव किया गया है। इसके बाद है सेटिंग्स में सेटिंग्स सजेशंस का। तो यहाँ पर अगर आप सेटिंग्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर सेटिंग्स के ऊपर में यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ पर जो यूज़फुल फीचर है जो आप ट्राई करना चाहते हैं सेटिंग्स में, काफ़ी सारे ऐसे फीचर्स हैं जो यहाँ पर सेटिंग्स में देखने को मिलते हैं, तो आपको सजेशन दे दिया जाएगा। इसके बाद है samsung इंटरनेट। तो samsung इंटरनेट में यहाँ पर सर्च को इम्प्रूव कर दिया गया है, साथ में यहाँ पर samsung इंटरनेट में कुछ फीचर्स भी ऐड कर दिए गए हैं। इसके बाद है यहाँ पर सेटअप असिस्टेंट। तो यहाँ पर faster and easier initial setup of your new Galaxy. तो अगर आप गैलेक्सी से गैलेक्सी डिवाइस में जो है वो सेटअप करते हैं, पुराने डिवाइस से नए डिवाइस में या फिर किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस में, तो आप क्यूआर कोड की मदद से और भी इजी तरीके से और भी फास्ट तरीके से जो है वो सेटअप कर सकते हैं। ये हमारा नया फीचर है। इसके बाद है वेदर में detailed weather information at glance. तो ग्लैंस में आपको डिटेल में वेदर इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा। तो ये भी एक नया फीचर ऐड किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर बिक्सबी टेक्स्ट कॉल जो हमें one U I five point zero में देखने को मिला था। यहाँ पर देख सकते हैं use the Bixby calls to automatically answer calls and find out the purpose of the call. You can see the caller is saying in text call and you can tap the type replies that are read around the caller. Bixby text call only available in English and Korean. तो तो one U I five point zero में क्या है कि जो बिक्सबी टेक्स्ट कॉल है वो सिर्फ कोरियन लैंग्वेज को सपोर्ट करता है, लेकिन one U I five point one में हमें इंग्लिश लैंग्वेज का भी सपोर्ट दे दिया गया है। तो गुड न्यूज़ है samsung यूजर्स के लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है बिक्सबी टेक्स्ट कॉल। तो ये सभी नए फीचर्स हैं, लगभग तीस से भी ज़्यादा नए फीचर्स हैं दोस्तों। तो samsung का अनपैक्ड इवेंट एक फरवरी को है, जिसमें samsung S twenty three series को लॉन्च करेगा और उसी के साथ हमें one U I five point one देखने को मिलेगा सबसे पहले, और उसके बाद काफ़ी सारे डिवाइसेस में जो अपडेट है वो देखने को मिलने वाला है दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, साथ में वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।